हेलो मित्रों, जय माता दी। मित्रों, मां लक्ष्मी के पावन पर्व दिवाली से ठीक दो दिन पहले धनतेरस का पर्व मनाया जाता है। मान्यता है कि धनतेरस का पर्व धन्वंतरी और आपके कुबेर महाराज जी को खुश करने के लिए ये पर्व मनाया जाता है। इस दिन बहुत सारी चीज़ों को खरीदारी की जाती है, लेकिन इनमें से कोई एक चीज़ आपके भाग्य को बदलने वाला होता है, जो कि आपके आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। अगर आपका भाग्य साथ नहीं दे रहा, पैसों की तंगी आपको लगातार घेरे रहती है, या फिर आपके कष्ट ही कष्ट जीवन में है, तो आपको आज धनतेरस के दिन कुछ ऐसी चीज़ों को खरीदने से आपका भाग्योदय हो सकता है। आपका भाग्य आपका हमेशा साथ देगा। पूरा साल आपका खुशमय होने वाला है। पारिवारिक कलेश भी आपकी दूर हो जाएंगी। तो वीडियो को आखिरी तक देखिएगा, क्योंकि ये आपके जीवन को बदलने वाली हो सकती है। इसलिए आपको बताना चाहेंगे कि वीडियो को लाइक करके चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और कमेंट में जय मां लक्ष्मी अवश्य लिखें। मित्रों, शुभ समय में किया गया कार्य हमेशा शुभ फलदायक होता है। ठीक उसी प्रकार शुभ समय में किया गया कार्य के साथ साथ शुभ वस्तुओं को घर में लाने से आपके भाग्योदय होने के पूरे पूरे चांस बनते हैं। धनतेरस के दिन पूजा मुहूर्त भी आपके लिए काफी अहम भूमिका निभाती है। तो अब की बार धनतेरस की पूजा मुहूर्त सात बज के उन्नीस मिनट से लेकर आठ बज के सत्रह मिनट तक रहने वाला है। कुल अंठावन मिनट की ये अवधि रहने वाली है। इसमें प्रदोष काल और वृषभ काल है, जो कि प्रदोष काल जो है वो आपके पाँच बज के पैंतालीस मिनट से लेकर आठ बज के सत्रह मिनट तक रहेगी और वृषभ काल आपके सात बज के उन्नीस मिनट से लेकर नौ बज के चौदह मिनट तक रहेगा। मित्रों, आपको बता दें कि धनतेरस में पूजा करने के लिए उपयुक्त समय जो है वो प्रदोष काल के दौरान होता है, जब स्थिर लग्न प्रज्वलित होती है। माना जाता है कि अगर स्थिर लग्न के दौरान धनतेरस की पूजा की जाए तो लक्ष्मी जी घर में ठहर जाती हैं। वृषभ लग्न की स्थिर माना जाता है और दिवाली के त्यौहार के दौरान यह अधिकतर प्रदोष काल के साथ ही चलती रहती है। तो आइए जानते हैं वो कौन सी चीज़ों को आपको धनतेरस के दिन खरीदना चाहिए जिससे कि आपका भाग्योदय हो सके और आपका रुका हुआ बिजनेस चल पड़े, आपकी सारी समस्याओं का समाधान हो सके। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि अगर इस दिन हो सके तो आप रुद्राक्ष की माला अवश्य खरीद लें। इसे खरीदने से आपको शुभ फलदायक मिलेगा और आपका जीवन जो है वो एक नया मोड़ लेगा और आपको पूरा साल धन संपत्ति की वृद्धि होती रहेगी। पारिवारिक कलेश ये आपके खत्म हो जाएंगे और आप पर मां लक्ष्मी की विशेष कृपा, कुबेर महाराज की विशेष कृपा बनी रहेगी। आपको बताना चाहेंगे कि इस दिन आप जरूर से जरूर आपको बताएंगे कि रुद्राक्ष की माला जो है वो आप जरूर खरीद लें और साथ ही साथ आप जो हैं लक्ष्मी गणेश की मूर्ति जो है वो भी आप अवश्य खरीद लें। मित्रों, अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका भाग्य जरूर उदय होगा और आपकी आ रही सारी परेशानियों का निदान हो जाएगा। कमेंट बॉक्स में जय मां लक्ष्मी अवश्य लिखें।